Good morning students, class ninth के मैथ के इस लेक्चर में हम लोग आज अलजेब्रिक आइडेंटिटीज़ पढ़ेंगे और उससे रिलेटेड क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। फर्स्ट आइडेंटिटी है ए प्लस बी का whole square, A square plus two A B plus B square. इसको हम लोग पहले से भी जानते हैं, प्रीवियस क्लास में भी हम लोग सब पढ़ चुके हैं। सेकेंड आइडेंटिटी है हमारा ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ये इक्वल होता है A square minus two A B plus B square के। थर्ड आइडेंटिटी है A square minus B square, ये इक्वल होगा A plus B into A minus B के। और फोर्थ में है X plus A into X plus B, ये इक्वल होगा X square plus A plus B into X plus A B के इक्वल। अब इस आइडेंटिटीज़ का यूज़ करके हम लोग क्वेश्चन कैसे सॉल्व करते हैं उसको हम लोग अब देखेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है find the following product using appropriate identities. अब इस क्वेश्चन में उपयुक्त आइडेंटिटीज यूज़ करके ये फॉलोइंग प्रोडक्ट्स जो यहाँ क्वेश्चन में दिया हुआ है ये हमको फाइंड करना है। यहाँ पे निम्नलिखित गुणनखंड फाइंड करना है उपयुक्त आइडेंटिटीज यूज करके। फर्स्ट है x plus three into x plus three और सेकेंड में है x minus three into x minus five. तो हम लोग यहाँ पे इसका सोल्यूशन देखते हैं। फर्स्ट हमारा है x plus three into x plus three. अब यहाँ पे ये दोनों रिपीट हुआ है तो इसको हम लिख सकते हैं एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर, ये दो बार मल्टीप्लाई हुआ है तो पावर यहाँ पे टू हो जाएगा। अब ये हमारा आइडेंटिटी फर्स्ट का फॉर्म हो गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे एक्स को हम लोग ए मान लेंगे और थ्री को बी मान लेंगे तो ये हमारा ए प्लस बी का होल स्क्वायर के फॉर्म में आ गया। यहाँ पे हम लोग आइडेंटिटी फर्स्ट यूज करेंगे। अब इसको लिखेंगे A square plus two A B plus B square, तो एक्स स्क्वायर ये हो गया। अब इस तीनों को हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे तो टू थ्री या टू थ्री या सिक्स एक्स हो गया ये और थ्री का स्क्वायर नाइन, ये हमारा इसका आंसर हो गया। सेकेंड क्वेश्चन है x minus three into x plus five, तो ये क्वेश्चन हमारा आइडेंटिटी फोर पे बनेगा, x plus A into x plus B के फॉर्म में ये क्वेश्चन है। यहाँ पे ए का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो ए का वैल्यू यहाँ से होगा माइनस थ्री और बी का वैल्यू हो जाएगा प्लस फाइव। तो इसको हम लिखेंगे एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू एक्स ही है, एक्स स्क्वायर हो गया, plus A plus B into x. अब ए का वैल्यू माइनस थ्री है, बी का वैल्यू प्लस फाइव है, इंटू एक्स कर देंगे प्लस ए बी। अब ए और बी दोनों का हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसको अब सोल्व करेंगे एक्स स्क्वायर और फाइव माइनस थ्री कितना हो गया, ये टू एक्स हो जाएगा और ये मल्टीप्लाई होगा माइनस फिफ्टीन हो गया, ये इसका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू है evaluate one hundred five multiply one hundred six without multiplying directly. अब इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि सीधे मल्टीप्लाई ना करके अब इसका वैल्यू हमको फाइंड करना है।
मीन्स इसको सोल्व करना है, मल्टीप्लाई करना है आइडेंटिटी यूज करके, इसको डायरेक्ट मल्टीप्लाई नहीं करना है। अभी इसका सोल्यूशन देखते हैं। ये है हमारा 105 मल्टीप्लाई 106, तो हम इसको लिख सकते हैं 100 प्लस 5, 105 को, और 106 को लिख सकते हैं 100 प्लस 6। अब ये हमारा आइडेंटिटी 4 टाइप हो गया, x plus A into x plus B. यहाँ पे एक्स मान लेंगे हम लोग 100 को, ए मान लेंगे 5 को और बी मान लेंगे 6 को, ठीक है। अब इस फार्मूला पे इसको लिखते हैं हम लोग, तो ये होता है एक्स स्क्वायर, तो एक्स हम लोग 100 को मान लिए हैं तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा 100 का square plus A plus B into x. तो ए का वैल्यू क्या है 5 है, बी का वैल्यू क्या है 6 है, और 100 से मल्टीप्लाई हो जाएगा क्योंकि एक्स का वैल्यू है, और यहाँ पे ए बी को हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे। अब इसको हम लोग सोल्व करेंगे तो यह हमारा इसका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3 है फैक्टराइज। अब इसको फैक्टराइज करना है, इसका गुणनखंड ज्ञात करना है। क्वेश्चन हमारा ये है forty nine A square plus seventy A B plus twenty five B square. अब इसका हम लोग सोल्यूशन देखते हैं। फोर्टी नाइन ए स्क्वायर है तो इसको हम लोग सेवन ए का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ लास्ट में ट्वेंटी फाइव बी स्क्वायर है तो इसको हम लोग फाइव बी का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। तो ये हमारा ए स्क्वायर हो गया और ये बी स्क्वायर हो गया। बीच वाले टर्म को हम लोग टू ए बी के फॉर्म में लिखेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे फोर्टी नाइन ए स्क्वायर को लिख दिए हैं सेवन ए का whole square, twenty five B square को लिख दिया गया है फाइव बी का whole square, plus two A B बीच में लिखा हुआ है मिडिल टर्म, टू को टू लिख दिया गया है और ए का वैल्यू यहाँ लिखा हुआ है सेवन ए और बी का वैल्यू क्या लिखा हुआ है फाइव बी। अब इस तीनों को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो ये सेवेंटी ए बी आ जाएगा। तो ये A square plus two A B plus B square ये किसके इक्वल होता है, तो ये इक्वल होता है ए प्लस बी के होल स्क्वायर के इक्वल होता है, ठीक है ना। Seven A plus five B का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो इसको हम लोग यहाँ पे लास्ट में दो बार लिख देंगे क्योंकि यहाँ पावर क्या है इसका दो है, तो ये फैक्टराइज हो गया। पांचवा आइडेंटिटी है A plus B plus C का होल स्क्वायर। तो अब ये किसके इक्वल होता है, तो ये होगा A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A, ये इसके इक्वल होता है। अब इस आइडेंटिटी पे एक क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है write three A plus four B plus five C का whole square is expanded form. अब इसको एक्सपेंडेड फॉर्म लिखना है प्रसारित रूप में। अब इसका यहाँ पे हम लोग सोल्यूशन देखते हैं। Three A plus four B plus five C का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे ए हम लोग मान लेंगे थ्री ए को, बी मान लेंगे फोर बी को और सी मान लेंगे फाइव सी को। तो ये हमारा A plus B plus C के होल स्क्वायर के फॉर्म में आ गया। तब इसको हम लोग लिखेंगे, यहाँ पे एक्सपेंड करेंगे। अब ये हो गया ए स्क्वायर, थ्री ए का whole square plus B square, four B का whole square plus C square, five C का होल स्क्वायर। इसके बाद होगा plus two A B plus two B C plus two C A.
अब इसको हम लोग सोल्व करेंगे। थ्री ए का होल स्क्वायर है तो ये हो जाएगा नाइन ए स्क्वायर, ये हो जाएगा हमारा सिक्सटीन बी स्क्वायर, और फाइव सी का होल स्क्वायर है तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव सी स्क्वायर। अब इसको हम लोग तीनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, टू थ्री या सिक्स, फोर या ट्वेंटी फोर ए बी हो जाएगा। अब उसी तरह से इसको हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो ये फोर्टी बी सी आ जाएगा और फिर ये लास्ट हमारा टर्म मल्टीप्लाई होके थर्टी ए सी आ जाएगा। इस तरह से ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। अब हमारा छठा आइडेंटिटी है ए प्लस बी का होल क्यूब, तो ये होता है equal A cube plus B cube plus three A B into A plus B के, ठीक है। ये सारे आइडेंटिटी को याद कर लेना है। यहाँ पे हम लोग अगर इसको मल्टीप्लाई कर दें तो इसको हम लोग ऐसे ही बोल सकते हैं कि A cube plus B cube plus three A A square B plus three A B square B हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है। और सातवां आइडेंटिटी हमारा है ए माइनस बी के होल क्यूब, ये होता है A cube minus B cube minus three A B into A minus B. अब यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करके लिख दिया गया है, ये ए क्यूब हो गया, B cube minus three A B को हम लोग ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा minus three A square B, और फिर माइनस थ्री ए बी को माइनस बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा plus three A B square. अब इस पर क्वेश्चन नंबर हम लोग फाइव देखते हैं। Write the following cubes in the expanded form. अब यहाँ पे दो क्वेश्चन दिया हुआ है। अब ये दोनों क्वेश्चन का पावर क्या है, थ्री है, ये क्यूब के फॉर्म में है, इसको हम लोग लिखना है एक्सपेंडेड फॉर्म में, ठीक है। तो इसका सोल्यूशन देखते हैं फर्स्ट का, three A plus four B का होल क्यूब है, तो इसको हम लोग यहाँ पे थ्री ए को ए मान लेंगे और फोर बी को बी मान लेंगे, तो ये हमारा ए प्लस बी के होल क्यूब के फॉर्म में है। तो इसको हम लिखेंगे A cube plus B cube plus three A B into A plus B. अब इसको हम लोग सोल्व करेंगे, थ्री ए का होल क्यूब है तो ये कितना हो जाएगा, थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन होता है और ए का क्यूब ए क्यूब हो जाएगा। इसी तरह फोर का क्यूब सिक्सटी फोर हो गया, फिर बी क्यूब। अब इसको हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा one hundred eight A square A square B. अब इसको थ्री ए से मल्टीप्लाई करके लिखा गया है डायरेक्ट, और फिर इसको मल्टीप्लाई करके फोर बी से कीजिएगा तो ये हमारा आ जाएगा one forty four A B square. अब इसी तरह से इसका सेकंड है ए माइनस बी के होल क्यूब पे है, ठीक है। आप लोग खुद से इसको एक्सपेंड करके लिख लीजिएगा। अब हमारा यहाँ पे आठवां आइडेंटिटी है A cube plus B cube plus C cube minus three A B C. अब ये इक्वल होता है A plus B plus C into A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. अब इस पर एक क्वेश्चन हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स में फैक्टराइज, और क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है eight X cube plus Y cube plus twenty seven Z cube minus eighteen X Y Z. अब इसको हम लोग पहले आइडेंटिटी के फॉर्म में लिखेंगे, तो इसका हम लोग सोल्यूशन देखते हैं। अब एट एक्स क्यूब है तो इसको हम लोग टू एक्स का होल क्यूब लिख सकते हैं, ये वाई क्यूब ऑलरेडी वाई का क्यूब है। ट्वेंटी सेवन जेड क्यूब को हम लोग थ्री जेड का होल क्यूब लिख सकते हैं।
अब यहाँ पे ए का वैल्यू हमारा टू एक्स हो जाएगा, बी का वैल्यू वाई हो जाएगा और सी का वैल्यू थ्री जेड हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा A cube plus B cube plus C cube minus three, अब ये ए हो गया टू एक्स, बी हो गया हमारा वाई और सी हो गया three Z, minus three A B C. तो यह हमारा आइडेंटिटी नंबर एट के फॉर्म में आ गया, ठीक है। तो इसको हम लिख देंगे A plus B plus C into A square plus B square plus C square minus A B minus B C और माइनस सी ए। अब इसको हम सोल्व करेंगे तो ये A plus B plus C यही रह जाएगा और फिर हमारा two x square four x square की इक्वल आ गया, ये वाई स्क्वायर प्लस सी हो गया हमारा नाइन जेड स्क्वायर। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स वाई, फिर इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग तो माइनस थ्री वाई जेड और फिर लास्ट इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस सिक्स एक्स जेड, ये हमारा इसका फैक्टराइजेशन हो जाएगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग एक्सरसाइज 2.5 के क्वेश्चंस को सोल्व करेंगे। आप लोग इसको अच्छे से समझ लीजिएगा, जितना इसमें आइडेंटिटी यूज हुआ है उसको अच्छे से याद कर लीजिएगा और एक्सरसाइज 2.5 आप लोग बनाइएगा, खुद से बनना आप शुरू हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day.